सर ये सिंकिंग फंड है, इसी को लेजर फॉर्मेट में करना। तो जनरली मैं सिंकिंग फंड को लास्ट में लेके करता हूँ क्योंकि थोड़ा बच्चों को ये टफ लगता है, तो ये लास्ट में करेंगे सिंकिंग फंड वाला। ये भी सिंकिंग फंड का ही है, ये भी सिंकिंग फंड, ये भी सिंकिंग फंड का क्वेश्चन है। चलिए कन्वर्जन का पार्ट आ जाता है। हम सीधा सीधा क्वेश्चन ही कर लेते हैं और इसी के अंदर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। एक बार आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए, आपके सामने क्वेश्चन है कन्वर्जन। कन्वर्जन का मतलब जैसे प्रेफरेंस शेयर में किया था वैसे ही होगा हमारा कन्वर्जन कि हम debenture के बदले उसको पैसे ना देके शेयर्स वगैरह लेंगे। यहाँ पे बताओ डीआरआर बनाने की जरूरत होगी क्या? इसमें डीआरआर बनाने की जरूरत नहीं है। आपकी किताब में भी देखो, मेरे पास जो क्वेश्चन दिख रहा होगा उसके अंदर डेट ओल्ड होगा, आपकी किताब में क्वेश्चन होगा ये जरूर है क्वेश्चन आपके बुक में। क्वेश्चन 15 हो सकता है, आप देख लीजिए एक बार। 15 है ना? चलो एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं और क्या-क्या करना है नहीं करना है देखते हैं इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन में कहता है कि फर्स्ट अप्रैल 2011 को अंजू लिमिटेड इशू 2000 12% debenture 500 रुपए का एक है, जिसको इशू किया गया 475 पे। अगेन ये डिस्काउंट पे है। तो हम पहले अगेन क्वेश्चन समझेंगे। हमारे पास 12% debenture है और 2000 debenture है और एक की कीमत जो है वो है दैट इज 500 रुपए।
बट हमें जो इशू किया गया है वो एट द रेट 475, पच्चीस रुपए का डिस्काउंट है। रिडीम फर्स्ट अप्रैल 2014, कुछ समय के बाद debenture holder had to option convert their holding into the 13% preference share 100 rupees each at a premium 125 per share. और इन सभी debenture होल्डर को हमने भैया बोला एक काम करो, हम तुम्हें एक मौका देते हैं, ऑप्शन दे रहे हैं कि अपने को आपको क्या करो, आप कन्वर्ट कर लो। और कन्वर्ट किसमें कर लो सर, 13% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। लेकिन ये समझना कि 13% प्रेफरेंस शेयर कैपिटल आपको एट पार नहीं मिलेगा, वो एट आपको प्रीमियम मिलेगा, क्योंकि हमारा प्रेफरेंस शेयर बहुत बढ़िया वाला है। कितने परसेंट, 25 पर शेयर बोल लो या 100 का एक है तो 25% ही हो गया। ऑन 31 मार्च 2012, ये तो पहले इसने ऑप्शन दिया, ये हो नहीं रहा, ये ये तो हमने दिया ऑप्शन। अब debenture होल्डर की मर्जी है कि मैं लूं या ना लूं, है ना, ये तो ऑप्शन है। 31 मार्च 2012 को हमने 2014 में debenture होल्डर को कन्वर्ट, 31 मार्च 2012 को interest had been accrued debenture remain unpaid, यानी सर 31 मार्च 2012 को जो हमें इंटरेस्ट का पेमेंट करना था वो नहीं कर पाए, अनपेड रह गया। तो हम जो debenture होल्डर टू बैंक करते थे वो नहीं होगा, वो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट चला जाएगा हमारा। A holder 100 debenture notified intention to convert holding their 13%। और बस भैया इसमें से सिर्फ 100 debenture ने बोला भैया मैं सोच रहा हूं प्रेफरेंस शेयर में कन्वर्ट करवा लूं। Journalise the above transaction, draw the balance sheet, balance sheet भी बनाना है 31 मार्च 2012, शो द रेलेवेंट इंफॉर्मेशन। तो अब देखिए हम कन्वर्जन की बात कर रहे हैं, तो कन्वर्जन वाले क्वेश्चन में पहले, पहले पता है क्या होता है कि क्वेश्चन ना आपको बोलेगा कि ये ऑप्शन है, उसके बाद फिर debenture होल्डर चूज करेंगे। तो अगर मैं यहाँ कन्वर्जन की आपसे बात करूं तो कन्वर्जन कितनों ने किया, सिर्फ और सिर्फ 100 debenture ने किया है। तो सर बाकी debenture वालों का क्या हुआ, उन्होंने नहीं करवाया कन्वर्जन, सिंपल सी बात है, उन्होंने कन्वर्जन करवाया ही नहीं, तो नहीं करवाया तो जैसे पहले debenture था अब भी हमारा debenture वैसे के वैसे बाकी का पड़ा रह जाएगा। टोटल debenture कितने थे हमारे पास सर, 2000 थे। तो 2000 जब टोटल debenture थे तो अगर हम बात करें बच कितने जाएंगे, 2000 में से जितने कन्वर्ट हो जाएंगे 100, तो 1900 हमारे पास और भी डिबेंचर्स बच जाने वाला है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं, चलो हम फटाफट से स्टार्ट करते हैं। और जर्नल एंट्री कहता है कि journalise the above transaction balance sheet. अब यहाँ पे चैलेंज ये है कि सर जर्नल एंट्री हमें स्टार्टिंग से लेके चलना है इशू से, या फिर बस रिडम्पशन कन्वर्जन के टाइम पे करना है। तो क्वेश्चन के अंदर कहता है journalise the above transaction, draw the balance sheet 31 मार्च 12। चलो बैलेंस शीट तो हमें 31 मार्च 2012 को है ड्रॉ करना है, ठीक है। एक 2014 का भी डेट था, each and to be redeem फर्स्ट अप्रैल 2014 को, ठीक है। और रिडम्पशन का जो प्रोसेस होने वाला था ना, वो कब होने वाला था? 2014 में। अगर हम 2014 की बात करें तो उसमें तो आपके पैसे रिटर्न करना हमारी मजबूरी ही मजबूरी है। 2014 में अब देखो मैंने क्या करा, 2012 हम 11 में थे, 2011 में थे और मैंने बोला भैया हमने तुमसे debenture लिया 2000 और तुम्हारे पैसे तो हम किसी भी कीमत में हम 2014 में वापस करेंगे ही करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन कहता है कि रिडीम होगा इस डेट पे। लेकिन 2014 से पहले भी तो बहुत सारे साल आ जाएंगे, 2012 आएगा, 13 आएगा, इसके बीच में ही कंपनी ने ऑफर कर दिया कन्वर्ट करवा ले भाई। तो जितने debenture होल्डर यहां मान गए कि मैं कन्वर्ट कराऊंगा वो तो कन्वर्ट हो जाएगा फट से, और बाकी के जो नहीं माने उसका पेमेंट तो इसी डेट पे होना है। और उसका पेमेंट कैसे होना है सर? उसका पेमेंट वही आउट ऑफ प्रॉफिट के प्रोसेस से हो जाना है, जैसे कि हम पहले करते थे डीआरआर, डीआरआई वगैरह से हिसाब से। तो हमें 2012 तक का काम करना है, तो ना तो हमें डीआरआर बनाना है, क्योंकि हमें 2000 जब 14 में रिडीम करना है तो तब बना लेंगे डीआरआर, और हमें डीआरआई भी तभी बना लेंगे 2014-13 हमारे पास है ना समय। तो 2012 तक हमें क्या क्या करना होगा, एक तो हमें सबसे पहली एंट्री करनी पड़ेगी एक इशू की, ठीक है। दूसरी एंट्री हमें करनी पड़ेगी, इंटरेस्ट भी बोला है इसने क्या, debenture होल्डर होल्डिंग इंटरेस्ट की बात, इंटरेस्ट एक्रूड कह रहा है, तो एक करनी पड़ेगी इंटरेस्ट वाली, तीसरी करनी पड़ेगी कन्वर्जन वाली, ठीक है। और सिक्योरिटी प्रीमियम पे कर रहे हैं तो सिक्योरिटी प्रीमियम को राइट ऑफ करने वाली। तो पहले तो आप ये क्लियर करो कि सर हमें करना क्या क्या चीज है। सर आज ही लिया है सब्सक्रिप्शन तो मैं कैसे प्रिपरेशन करूं, कौन सा चैप्टर? पहले आपको शेयर कैपिटल बहुत जल्दी खत्म करना होगा, उसके बाद फिर फर्दर आगे चैप्टर पे जा पाओगे, जब तक इस यूनिट के अंदर हम बने हैं, ठीक है। चलिए यहां तक सभी पहले क्वेश्चन क्लियर हुआ। अब मैं अगले पेज पे लेके चलता हूं, यहां तो मैंने सिर्फ समझा दिया, मैं अगले पेज पे लेके चल रहा हूं और वहां पे हम इसकी कन्वर्जन कर लेंगे। चलिए सर ये हटा देते हैं क्योंकि ये पिछले वाले पेज का आपको नोट्स तो मिलेगा ही मिलेगा, तो दैट्स वाई हम ये हटा रहे हैं। चलिए इसको भी थोड़ा सा क्वेश्चन जब समझ ही लिया है तो साइड कर देते हैं। चलो फॉर्मेट बना लिया जाए सर।
पहली एंट्री सबसे पहले इशू करेंगे bank account to debenture application. Sir 2000 debenture है और हर एक पेमेंट करेगा चार सौ, चार सौ पिछहत्तर, कितने आ गए? 950। कन्वर्जन कैसे होगा एंट्री के बीच में ही देखेंगे हम, पहले सिंपल जो आता है वो तो कर ले हम। इसके बाद debenture एप्लीकेशन लॉस, क्योंकि दो चीजें हैं, और टू, और ये सारा का सारा काम किस डेट पे हो रहा है, डेट भी मेंशन करना जरूरी है। मैं थोड़ा सा थोड़ा सा इधर कर दूं इसको, तो ये सारा हो रहा है हमारा, डेट का कॉलम भी बना ही देते हैं। ये हो रहा है 1 अप्रैल। अमाउंट क्या क्या आएगा बताओ? 9.5 लाख और 50 कंफर्म। लॉस भी काउंट कर लिया, मुझे नहीं लग रहा। ठीक है, तो ये 10 लाख ही बन रहा है। वैसे भी 2 लाख इंटू में 100 करते 500 तो 10 लाख बनता, तो लॉस आया ही कहाँ? सिक्योरिटी प्रीमियम कहाँ आया? Redemption. Redemption किस पे है? To be redeem holding their preference share, नहीं प्रीमियम पे redemption नहीं है, नॉर्मल redemption है, प्रीमियम पे redemption नहीं है। ये ये बिल्कुल नॉर्मल redemption है। यहां तक देख लो, किसी को कोई डाउट है? हाँ हाँ, चलिए मुझे फटाफट से जवाब दीजिए, ये एंट्री तो आपको पहले वाली एंट्री लग रही है, है ना। अब हमारी बात करते हैं सर 2011, मैं ये ईयर भी लिख दूं आपके सहूलियत के लिए, 2011 और 2011। बैलेंस शीट आपकी जिम्मेदारी दूंगा मैं, बैलेंस शीट आपकी जिम्मेदारी दूंगा बनाने को। अब हमें काम करना 31 मार्च 2012, यानी सिर्फ एक साल की एंट्री करनी है। अब एक साल की जब एंट्री करेंगे तो इसके बाद जो अगली एंट्री होगी दैट इज हमारा 31 मार्च को हो जाएगा, 12 को, ठीक है। अब इंटरेस्ट की पेमेंट पहले कर लेते हैं, चलो इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, क्योंकि पेमेंट नहीं हो रहा तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कर लेते हैं, सिंपल। du है तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कर लिया, जब पेमेंट होगा तो हम कर देंगे उसको पेमेंट। इंटरेस्ट ऑन debenture. अब सर किस पे निकालोगे सर? पूरे 10 लाख पे। 10 लाख पे कितने परसेंट? 12%, और साल में एक बार कर रहे हैं तो 1.2 लाख, ठीक है। नाउ अब पेमेंट नहीं करना है इसका, क्यों नहीं करना? क्योंकि आउटस्टैंडिंग है ये। अब फिर 31 मार्च को बोलेंगे भैया आप क्या करो, रिडीम करो। तो रिडीम करने के लिए पहले डीआरआर बनाना पड़ता था, अब नहीं बनाएंगे क्योंकि कन्वर्जन हो रहे हैं। पहले हमें डीआरआई बनाना पड़ता था, अब नहीं बनाएंगे क्योंकि क्या हो रहा है, कन्वर्जन। लेकिन क्वेश्चन में एक ट्विस्ट करा कि सिर्फ 100 debenture होल्डर ही इंटरेस्टेड है, तो 100 debenture होल्डर को मैं पेमेंट करने लगूंगा, और मैंने बोला कुछ नहीं बोला कि कितने पेमेंट करूंगा, तो मैं मान के चल रहा हूं 100 debenture होल्डर को मात्र 500 रुपए के हिसाब से पेमेंट करूंगा, यानी पेमेंट कितना करना है उनको, 50। अमाउंट कहाँ गिवन है वो तो हम जो अभी पहले तो हम ये पता कर लेंगे कि debenture होल्डर को पैसा कितना लौटाना है, तो इतना पैसा लौटाना है और बदले में मैं जो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दूंगा पचास हजार रुपए का प्रेफरेंस शेयर दूंगा, लेकिन एक प्रेफरेंस शेयर आपको पड़ने वाला 125 का। तो अगर मैं बात करूं पचास हजार तो 400 debenture आपको देने वाला हूं मैं। ये नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर निकला। आपको पता होगा नंबर ऑफ debenture या नंबर ऑफ प्रेफरेंस शेयर जब भी निकालना होता है तो डिवाइडेड बाय इशू प्राइस करते हैं, जैसे कि अदर देन कैश में सीखा था सेम वैसे ही। तो नाउ अब हमें क्या करना चाहिए सर, अब हमें प्रेफरेंस शेयर को debenture को बुला लेना चाहिए। 12% debenture भाई आ जाओ, तो 12% debenture आएगा पचास हजार। मैंने बोला भाई तुम्हें क्या चाहिए, debenture होल्डर को देना है पैसे, कितने देने हैं हमें सर, पचास हजार। मैंने कहा कोई बात नहीं, debenture होल्डर को पैसे तो नहीं देंगे, अब जो पैसे जहां लिखते थे वहां पे क्या लिखेंगे भैया, debenture होल्डर तेरे को देखा पैसे नहीं मिलेगा, तेरे को मिलेगा क्या, प्रेफरेंस शेयर। कितने परसेंट वाला, थर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, और तेरे से हम सिक्योरिटी प्रीमियम भी लेंगे। तो अगर देखा जाए तो तुझे देने कितने हैं, पचास हजार, और अगर यहाँ पे देखा जाए तो चार सौ इंटू में सौ, यानी तुझे चालीस हजार रुपए का क्या मिलेगा, शेयर्स, और चार सौ इंटू में पच्चीस रुपए, यानी तुझे दस हजार रुपए का तेरे से लिया गया सिक्योरिटी प्रीमियम। देखिए यहाँ।
इकतीस तीन। इंटरेस्ट वाली एंट्री मैंने डायरेक्ट कर दिया है, एक इंटरेस्ट की ऐसे भी एंट्री हो सकता है हमारा। सर क्या एंट्री करोगे इंटरेस्ट की? इंटरेस्ट टू debenture होल्डर, और फिर debenture होल्डर बैंक की जगह पे हम क्या कर देंगे, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कर देंगे, ठीक है ना। debenture होल्डर बैंक की जगह पे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कर देंगे। हाँ पाँच कितने, पच्चीस का ही था ना, यहाँ चार सौ की जगह पे कुछ और आ रहा है, बुक में शायद क्वेश्चन अलग है क्या है। अच्छा वो फिर आ, उसकी एंट्री कर रहे हैं वो स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस और सिक्योरिटी प्रीमियम। हमारा डिस्काउंट हुआ था क्या पहले? इस लॉस को हमें राइट ऑफ नहीं किया। पहले आप यहाँ तक देखिए, इसके अंदर एक पॉइंट है डिस्काउंट को लेके जो क्वेश्चंस में दिखाया गया है, वो डिस्काउंट वाला पॉइंट मैं अभी डिस्कस नहीं करूँगा। रीजन क्योंकि पहले हम एक बार प्रोसेस समझ जाएँ, फिर मैं डिस्काउंट के कुछ होते हैं कि अगर आप ड्यूरिंग द बिटवीन अगर आप debenture के पैसे वापस ले लेते हो तो जो आपको डिस्काउंट का बेनिफिट दिया गया था वो कैंसिल हो जाता है, ठीक है। जैसे कि हमारे इस क्वेश्चंस के अंदर सौ debenture होल्डर को डिस्काउंट मिला था जो इनटू में कितने का, पच्चीस रुपए का ना, आ, तो वो पच्चीस सौ रुपए का डिस्काउंट जो होगा वो कैंसिल करना पड़ेगा उसके अकॉर्डिंग। अभी फिलहाल इसके अकॉर्डिंग देखो, अगली क्लास जैसे भी होगी उसके अंदर आपको बहुत क्लियर मिल जाएगा ये सारी चीजें। यहाँ तक देखिए पहले किसी बच्चे को इस प्रोसेस जो एंट्री हम कर रहे हैं अभी इस क्लास में, इस क्वेश्चन में मैं कुछ एंट्री तो मैच कर सकते हो, कुछ एंट्री मैच मत करना, मैं जैसे ही उस पर आऊंगा तो उसके अकॉर्डिंग करा दूंगा मैं, यानी इस क्वेश्चन को मैं एक बार और करा दूंगा तब मैं क्लियरिफाई कर दूंगा।